नमस्कार गुट्टी की पोठली यूट्टूब में आपका हार्तिक स्वागत है आज मैं आपके लिए बहुत ही असान धंग से बनने वाली एक सौक्स का वीडियो लेकर आई हूँ इस सौक्स को मैंने बिल्कुल प्लेन बनाया है अगर आप केवल सीथा और उल्टा बनाना जानते हो तो भी आप बहुत आसानी से इस सौक्स को बना सकते हो इस सौक्स को मैंने यहां से स्टार्ट करते हुए पहले बॉडर बनाया फिर इस हिसे को बनाया फिर मैंने इसकी एड़ी बनाई पैर का हिस्सा बनाया और आखिर में मैंने इस सौक्स को दो हिस्सों में डिवाइड करके एक अंगुठे का हिस्सा और एक अपना उंगलियों का हिसाब नाकते हुए इस सॉक्स को मैंने कम्पिट किया है इस दोक्स को सिंप, यह सॉक्स सिंपल होने के बावजुद भी बहुत ही सुंदर और प्यारी लगती है और दोनों सॉक्स की शेप जो है वो बिल्कुल एक जैसी और बराबर बन कर आती है इस सॉक्स में मैंने बिल्कुल सिंपल सी वूल का इस्तेमाल किया है इसमें जो वूल लगी है वो वूल 59 ग्राम उन लगी है मल्टी कलर की उन तो आम मिल जाती है और इसमें जो ये वली उन है ये मैंने कुरूशिय की उन को डबल करके इसके उपर लगाया है तो आएं हम अपनी socks बनाना शुरू करते हैं और socks बनाने से पहले एक humble request अकर आप मेरे चैनल पर नए हैं आपने अफित तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए थाकि मैं कोई भी न्यू वीडियो अप्लोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो मैं उमीद करती हूँ आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा तो आएए अब हम अपनी वीडियो बनाना शुरू करते हैं वीडियो बनाने से पहले मैं एक बात और बता दूँ दोनों सॉक्स राइट पैर की सॉक्स और लेफ्ट पैर की सॉक्स को बनाने का तरीका बिल्कूल सेम है जो राइट पैर की सौक्स है उसमें हम पहले एड़ी बनाएंगे राइट पैर की सौक्स में पहले एड़ी बनाएंगे और अपने ये वले फंदों को छोड़ देंगे और जो हमारी लेफ्ट पैर की सौक्स है उसमें पहले हम अपने आधे फंदों को बिना पुने उतारने के बाद अपनी इस एड़ी को बनाएंगे तो आएए अब हम अपने भूट बनाना शुरू करते हैं यहां पर मैंने अपनी एक बूट को पूरा कंप्लीट किया हुआ है एक बूट पूरे का पूरा मैं आपके सामने बनाऊंगी बूट बनाने के लिए मैंने अपनी सिलाई में पचास फंदे डाले हैं पचास फंदे बिल्कुल सिंपल डाले हैं फंदे मैंने दस नमबर के स्ट्राइफ पर डाले हैं उसके बाद एक सीधा और एक उन्टे का बौटर मैंने बनाया है 54 इसमें मल्टी कलर केंट पाच यह चार बार है एक और फंदे के स्थ 7वार मैंदे फंदैंड दालने का़ Chapel 13 के से सब्सक्राइब करी आपर इसमें मैंने 14 सलाई, एक सलाई सी थी और एक सलाई उपी बनाई है, इंचे टेप से नापने पर, ये हमारा डेड़ और पोने दो इंच के बीच की इसके लंबाई है, आप इस लंबाई को अपनी पसंद के अनुसार बढ़ा भी सकते हो और कम भी कर सकते हो, इसके उपर हम 25 फंदे मैंने इधर रखे है, बीच में मैंने एक मारकर लगाया है, अगर तो हमें अपने सीथे पैर का अंगुठा बनाना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपनी एड़ी बनाएंगे, एक सीथे पैर के बूट को बनाने के लिए, सबसे पहले हम अपनी एड़ी बन साइड के पैर को बनाएंगे तो उसमें सबसे पहले हम अपने इस हिस्सी को नहीं बनाएंगे हम अपने इस हिस्से पर हम अपने एड़ी बनाने शुरू करना एड़ी बनाने के लिए हम क्या करेंगे यहां से सारे फंदे 25 फंदे उल्टे उल्टे करके उतार ले अपने मार्कर तक 25 फंदे हमको इसी तारहां से उल्टे ही उतारने हैं मार्कर हम निकाल देंगे मार्कर का काम केवल इतना ही है यहां से हम अपनी उल्टे पैर की एड़ी बनाएंगे पहले हम दो फंदे सीधे बना लेंगे और एक फंदा हम पलट देंगे इसके उपर और बस सारी की सारी सलाई हम सीधी बनाएंगे इसके बाद हम जब भी बनाएंगे एड़ी तक इन्हीं 25 फंदों को बनाएंगे इसके उपर नहीं बनाएंगे यह रो हमने कंप्लेट कर ली यह रो मैंने कंप्लेट कर ली फंदे मेरे पास 24 है एक फंदा हमने यहां पर कम कर लिया है अब हम लेफ्ट साइड से उल्टा उल्टा ही बनाएंगे पहले दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे और पीछे वाले फंदे को हम इसके उपर पलट देंगे अब मेरे पास फंदे 23 रह गए है और सारी के सारी स्लाई हम उल्टे उल्टे बनाएंगे रोंग साइड से यह रो हमने कंप्लेट कर ली अब हम सीथी साइड से अपने इस धाके से आगे बनाना शुरू करेंगे यह देखे मैं नया धाका लगा रहे हूं और तो फंदे हम सीथे बनाएंगे पहले और इस फंदे को हम इसके उपर पलट देंगे अब मेर पास सिलाई में फंदे 22 रह गए हैं सारी के सारी सिलाई हम सीथी सीथी हीव नाएंगे सीथी साइड से यह रो हमने कंप्लेट कर ली है अब हम रोंग साइड से अपनी दो फंदे पहले उल्टे बनाएंगे और पीछे वाले एक फंदे को हम इसके उपर पलट देंगे अब मेरे पास सिलाई पर फंदे 21 हैं और यह सारे के सारे रो में उल्टे उल्टे ही बनाएंगे रोंग साइड से यह रो हमने कंप्लेट कर ली अब हम सीथी साइड से फिर से मर्टी कलर से बनाएंगे पहले हम दो फंदे सीथे बना लेंगे और पीछे वाला फंदा हम इसके उपर पलट देंगे अब मेरे पास फंदे 20 रह गए हैं और सारे के सारे सलाई में को सीथी सीथी ही बनाने हैं और इससे तरहां से एक बार मर्टी कलर से दो सलाई एक बार पीच कलर से दो सलाई लगातार बनाते हुए पहले मेरे को एक दो तीन चार चार पार सलाई मर्टी कलर से बनानी है और चार पार पीच कलर से बनानी है एक दो तीन चार आठ रो हो गई टोटल सलाई सोला हो गई तो पहले मैं आठ बार इन फंदो को कम कर लूँ दोनों साइड से फिर हम इसके उपर अपनी एड़ी को कम्प्रीट करेंगे यहाँ पर हमने चार पार मल्टी कलर से और चार पार पीच कलर से दोनों साइड से फंदो को कम कर लिया है आठ फंदे इधर से कम हुए है आठ फंदे हमारे इधर से कम हुए है 16 फंदे 25 फंदे टोटल थे 25 में से 16 गई 9 फंदे इस सम्मी मेरे पास सिलाई में 9 फंदे हैं तो 4, 6, 8 और 1, 9 इसके उपर अब हम क्या करेंगे अब हमी मर्टी कलर से बनाना है मर्टी कलर से पहले हम ये रो सारी की सारी सीधी बनाएंगे अब हम यहां से अपने इस फंदे को एक फंदे को उठा लेंगे जब हम मर्टी कलर से बनाएंगे तो 5 कलर का फंदा उठाया जाएगा एक फंदा हमने अपना बढ़ा लिया अब हम रोंग साइड से अपनी सारी की सारी सिलाई उल्टी उल्टी ही बनाएंगे और यहां पर फिर से हमने जो एक फंदे को कम किया था पीच कलर के फंदे को बिल्कूल यहां से हम अपना एक फंदा उठा लेंगे फंदे हमारे पास क्यारा हो गए दो रों मट्टी कलर से बना ली हैं अब हम पीच कलर से यह सारी की सारी रों सीथी बनाएंगे पीच कलर से बनारे हैं तो मट्टी कलर का हम फंदा उठाएंगे यहां से और रॉंग साइट से सारी की सारी रों हम उठाएंगे पीच कलर से बना रहे हैं तो हम अपने सेकिंड मट्टी कलर से एक फंदे को उठा लेंगे दो रों पीच कलर से बना दी दो रों मट्टी कलर से बनाएंगे जब हम मट्टी कलर से बनाएंगे तो पीच कलर का जो हमने फंदा कम किया था वहां से हम एक फंदे को उठा लेंगे और इसे तरहां से बनाते हुए चार बार हमने मट्टी कलर से इस तरह बनाया है और चार बार ही पीच कलर से बनाया है इस साइट भी हम चार बार मट्टी कलर से बनाएंगे चार बार पीच कलर से बनाएंगे जब मट्टी कलर से बनाएंगे तो पीच कलर से फंदा उठाएंगे और जब पीच कलर से बनाएंगे तो मट्टी कलर का फंदा उठाएंगे तो इसी तरह से बनाते हुए पहले मैं अ उन्नो साइड से फंदे उठा लिये हैं इस समय मेरे पास सिलाई में 25 फंदे हैं हमारी एड़े की शेप इस तरहां से बन कर आ गई हैं अब हम इसके बाद बिलकुल पहले की तरह ही उल्टे उल्टे फंदे उतारते हुए पहले सारे के सारे फंदे हम अपनी राइट हैंड पर ले लेंगे इसके उपर अब हम फिर से एक सलाई सीथी और एक सलाई उटी बनाते हुए अपने पैर की लंबाई को हम कमप्रीट करेंगे मैंने यहां पर जो अपने पैर की लंबाई बनाई है उसमें मैंने 40 रो डाली है 40 रोस है, यहां से लेकर, यहां से लेकर यहां तक 40 रोस है, इंची टेप से नापने पर पूरी 5 इंच है, आप इस लंबाई को अपनी पैर के अनुसार कम या जादा भी कर सकते हो, तो पहले मैं यहां तक अपनी 40 रोस को कम्प्लीट कर लेती हूँ, जहां पर मैंने अपनी बूट के लंबाई 40 रोस पूरी कम्प्लीट कर ली है, और इंची टेप से नापने पर पूरे 5 इंच का लंबा कम्प्लीट कर लिया है, इसकी उपर, अब मैं अपनी बूट के इस अंगुठी को और यह अंगलियों के हिस्से को बनाऊंगी, इसके लिए दोनों साइट से बनाने का मैथड बिल्कुल सेम है, दोनों साइट 11 फंदे इधर छोड़ूँगी और 11 फंदे मैं इधर छोड़ूँगी, पहले मैं 11 फंदे पिना बुने उटे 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 उतार लूँगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ज्यारा, एक पर काउंट कर लेंगे, दो, चार, छे, आठ, दस, और एक यारा, इसके उपर अब हम अपनी मर्टी कलर से बनाना शुरू करेंगे, यहाँ पर बनाने से पहले मैंने सेंटर में एक मार्कर लगा लिया था, 25 फंदे इधर है, 25 फंदे मेरे पास इधर है, 25 फंदों में से 11 फंदे मैंने बनाई नहीं है, बिना बुने उतारे हैं, और बिल्कुल सीधा सीधा बनाते हुए, मार्कर से 2 फंदे पहले तक हम सीधा सीधा बनाएंगे, 2 फंदों का एक अठा एक फंदा बिल्कुल सिंपल तरिके से कर लेंगे, मार्कर अपनी स्लाइप पर ले लेंगे, इन 2 फंदों का भी हम एक अठा एक फंदा बनाएंगे ऐसे, एक फंदा उतार लेंगे सीधा और एक फंदा सीधा बुनकर इसको हम इसके उपर पलट लेंगे, एक फंदा इधर से कम हो गया, अब मिरको सीधा सीधा बुनते हुए, इधर के 11 फंदे छोड़ने तक सारे फंदे सीधे बनाने हैं, इधर के 11 फंदे रह गए हैं, 2, 4, 6, 8, 10 और 11, अब हम रॉंग साइड सी बनाएंगे, रॉंग साइड सी हम ने जो मट्टी कलर के फंदे बनाए हैं, बस उनी उनी फंदों को हमें उल्टा उल्टा बुनना हैं, ये रॉंग साइड से रोग कम्प्रीट कर ली हैं, इसके उपर हम अपने पीच कलर से ही बनाएंगे, सीथी साइड सी हमेशा सीथा ही बनाना है, और सीथी सीथा बनाते हुए दो फंदी छोडने तक हम सारा सीथा बनाएंगे, इन दो फंदो का नॉर्मल एक फंदा हम सीथा बनाएंगे, मार्कर अपनी स्लाइपर लेकर इन दो फंदो का इकठा एक फंदा बिलकुल पहले की तरह ही बनाएंगे, एक फंदा मेंने सीथा उतार लिया है बिना बुने एक फंदा सीथा बुनकर इसको हम इसके उपर पलट देंगे, यह सारी सिलाई हम सीथी बनाएंगे और वापसी भी उर्टी लेकर आएंगे फिर हम इसके उपर बनाएंगे, पीच कलर से हमने रॉंग साइट कम्प्रीट कर ली है, अब हम अपनी मर्टी कलर से फिर से अपने इनी फंदों को अपनी फंदा मारकर तक दो फंदे छोड़ने तक सारे के सारे फंदे हम सीथे बनाएंगे, दो फंदों का इकठा एक फंदा मारकर अपनी स्लाइप पर लेकर इन दोनों फंदों का भी इकठा एक फंदा और इसी तरह से बनाते हुए हमें कितनी बार बनाना है मर्टी कलर से एक दो तीन चार बार और पीच कलर से एक दो तीन चार बार दोनों ही कलर से हमें चार चार बार बनाना है तो पहले हम इसे कंप्लीट कर लेते हैं यहाँ पर मैंने चार बार मर्टी कलर से और चार पार पीच कलर से अपने फंदों को कम कर लिया है पीच कलर की एक स्लाइप बनाई है एक स्लाइप हम आपके सामने बनाएंगे सबसे पैटे हम यहाँ पर अपने आते फंदों को बनाएंगे आते फंदे मेरे 6 है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे और 6 ही फंदे इधर हैं, दो, चार, छे, इसको हम सीथी साइट से इस तरह अपस में मिला लेंगे सीथी साइट अंदर है और रॉंग साइट बाहर है, यहाँ से हम अपने फंदों को इस तरीके से बन कर लेंगे दोनु फंदों को इकठा बना लेंगे, आगे वाले दो फंदों को भी इकठा ही बना लेंगे और पीछे वाला एक फंदा हम इसके उपर पलट देंगे फिर से दो फंदों को इकठा एक फंदा बनाएंगे और पीछे वाले एक फंदे को हम इसके उपर पलट देंगे बस इसी तरह से हम पहले सारे फंदों को बन करेंगे सारे फंदे बन करती है और थाके को मैंने काट दिया है लंबा काटा है इसी से मैं इसके यहां पर सिलाई करूंगे अब हम अंगुठे बनाएंगे यहाँ पर मैंने अपने उंगलियों के हिस्सी को पूरा कम्प्रीट कर लिया है अब हम यहाँ से अपना अंगुठा बनाना शुरू करेंगे और अंगुठा बनाने के लिए दोनों साइड के 11-11 फंदे मैंने एक स्लाई पर ले लिये है यह मेरे पास 22 फंदे है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा का डपल पाइस इसके उपर अब हम अपने मर्टी कलर से एक स्लाई सी थी और एक स्लाई उल्टी पहले मर्टी कलर से बनाएंगे पहले मैं यह दो रो कम्प्रीट कर लेती है मर्टी कलर से दो रो बनाने के बाद दो रो अब मैं पीच कलर से बनाऊंगी एक सलाई सी थी और एक सलाई उर्टे और इसे तरहा से बनाते हुए हम अपने अंगूठे में भी एक एक दो तें चार चार पार मट्टी कलर से बनाएंगे और चार पार ही पीच कलर से बनाएंगे एक दो तें चार तो पहले मैं अंग पर हमने अपने अंगुठी के लंबाई भी कंप्लिक कर लिया है चार पार मट्टी कलर से और चार पार हमने पीच कलर से बना लिया है अब हम क्या करेंगे अपनी धागे को काटके सुई में मैंने डाल लिया है बस उल्टा उल्टा उतारेंगे नहीं बस उल्टा उल्टा सा इस तरीके से हम इसको और अभी ठींचेंगे भी नहीं बस पहले हम एक बार इसी तरिके से सारे फंदो में इसे अपनी निकालेंगे एक बार हमने सारे फंदो में इसे अपने धागे को निकालिया है एक बार हम और निकालेंगे और अपने फंदों को हम अपनी सिलाई से भी उतारते चले जाएंगे इस तरीके से हमने यहाँ पर दो बार अपने फंदों में से धागे को निकाल लिया अभी हम इसको खींचेंगे नहीं जोर से नहीं खींचेंगे अब हम इसको जोर से खींच देंगे पूरे जोर से खींचने के बाद इसी थागे से ही हम इसकी यहाँ पर सिलाई करनी शुरू करतेंगे सिलाई बस दो थागे हम इधर से लेंगे और दो थागे हम इधर से लेते हुए पहले हम अपनी बिल्कुत सीथी साइड से स्लाई करनी है पहले हम अपने इस साइड की स्लाई आधी करेंगे और फिर हम इधर से इधर ले करेंगे अगर हम पूरे का पूरा इधर ले जाएंगे तो हमारा यहां से थोड़ा बहुत जुरूर उपर नीचे हो जाएगा पहले मैं इस थागे से अपनी सारी स्लाई कंप्रीट कर लेते हैं एक बार इधर से इतनी स्लाई कंप्रीट करने के बाद एक बार हम यहां से भी उपर से नीचे की तरफ लाएंगे पहले हम सीथी साइड को आपस में जोड़ लेंगे बिल्कुल किनारे से हम इसको यहां पर पक्का करेंगे केनारे से पक्का करने के बाद जुराप हम सीथी कर लेंगे और सुई को हम अपनी इस तरीके से एक साइड से बाहर निकाल लेंगे बस इसके बाद बिलकुल से मैथड से दो थागे इधर से और दो थागे इधर से लेते हुए हम अपनी सारी की सारी जुराप की सिलाई करते हैं यहां पर हमने अपनी एक साइड की सारी सिलाई कम्प्रिट कर ले है अब हम सिर्फ इतने हिस्से की स्लाई करेंगे और इतने हिस्से की स्लाई हम सीथी साइड से करेंगे इसको बस एक थाका हम इधर से ले लेंगे और एक थाका हम इस तरह से लेते हुए इस साइड के हम सारी की सारी स्लाई कम्प्लेट करेंगे यहां पर हमारा बूर्ट बनकर बिल्कूल तेयार हो गया है अब मैं आपको इसको पैर में डालके दिखा रहे हूँ सौक्स बनकर बिल्कूल तेयार हो गई है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें कमेंट्स जरूर करें जल्दी ही मिलेंगे कुट्टी की पोठली में एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहें कुट्टी की पोठली नमस्कार धान्यवाद